नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में 27 अप्रैल का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि यह वीडियो जो है आपका मध्य प्रदेश के करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इम्पोर्टेंट रहेगा, साथ ही उस क्वेश्चन से जुड़ी हुई जितनी भी महत्वपूर्ण आपकी स्टैटिक जानकारी बन सकती है, करंट की जानकारी बन सकती है, आज के इस वीडियो में आपको बताई जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। सबसे पहले यहाँ पर आपको बता देते हैं कि आज के इस वीडियो का जो क्रम रहेगा किस प्रकार से रहेगा। तो सबसे पहले आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद पिछले वीडियो में हमने जो करंट अफेयर्स देखा था उसका एक बार क्विक रिकेप जो है हमारे द्वारा यहाँ पर किया जाएगा। उसके बाद 2022 का जो मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स के कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद मध्य प्रदेश का एक जिला जो है हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, वह होगा हमारा मंडला जिला, यानी कि मंडला जिले से जुड़ी जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारी आपकी बन सकती है आज के इस वीडियो में आपको बताई जाएगी। और सबसे लास्ट में कल जो आपसे क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर बताएंगे और एक नया क्वेश्चन यहाँ पर आप सभी से पूछा जाएगा जिसका जवाब आप सभी को हमें कमेंट करके बताना होगा। तो इस प्रकार से हमारा आज का यह जो है मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स का सेशन रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। वीडियो शुरू करने से पहले देखिए, हाल ही में अप्रैल में हमने जो है कुछ यहाँ पर दिवस पढ़े हैं, तो उनका जो है एक बार यहाँ पर रिवीजन कर लेते हैं ताकि हमें पता चल जाए कि अभी तक अप्रैल में जो है हम कौन कौन से दिवस यहाँ पर पढ़ चुके हैं। तो देखिए 21 अप्रैल को हमने यहाँ पर डिस्कस किया था सिविल सर्विसेज डे, यानी कि सिविल सेवा दिवस जो है हम कब मनाते हैं, तो यह आपका मनाया जाता है 21 अप्रैल को। 22 अप्रैल को हमने यहाँ पर डिस्कस किया था अर्थ डे, पृथ्वी दिवस जो है हम कब मनाते हैं, तो 22 अप्रैल को जो है हमारे द्वारा मनाया जाता है। 23 अप्रैल की बात करें तो विश्व पुस्तक दिवस, विश्व पुस्तक दिवस जो है हम 23 अप्रैल को प्रतिवर्ष मनाते हैं। चौबीस अप्रैल की बात करें तो यहाँ पर 24 अप्रैल को आपका राष्ट्रीय पंचायती दिवस, राष्ट्रीय पंचायती दिवस जो है आपका तेईस, सॉरी चौबीस अप्रैल को जो है प्रतिवर्ष मनाया जाता है। 25 अप्रैल की यहाँ पर बात करें तो 25 अप्रैल को जो है आपका यहाँ पर विश्व मलेरिया दिवस जो है प्रतिवर्ष मनाया जाता है। और 26 अप्रैल की यहाँ पर बात करें तो वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस जो है प्रतिवर्ष 26 अप्रैल को हमारे द्वारा मनाया जाता है। तो यह कुछ अप्रैल के दिवस जो कि हमने अभी तक पढ़े हैं उनका जो है यहाँ पर हमने रिवीजन कर लिया है। चलिए अब आज के जो मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चन हैं उनको यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर निकल कर आता है कि 25 अप्रैल 2022 को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने मलेरिया दिवस पर किस राज्य सरकार को मलेरिया नियंत्रण में उल्लेखनीय कार्य के लिए सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन से सम्मानित किया है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान या गुजरात। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन ए, मध्य प्रदेश राज्य सरकार को इस सम्मान से, इस सर्टिफिकेट से आपका सम्मानित किया गया।
कौन सा सर्टिफिकेट? तो सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन, यानी कि जो प्रशंसा का जो सर्टिफिकेट होता है, प्रोत्साहन का जो सर्टिफिकेट होता है, वह जो है यहाँ पर हमारे मध्य प्रदेश राज्य को मिला है। तो चलिए इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो 25 अप्रैल 2022 की बात करें, इस दिन जो है आपका विश्व मलेरिया दिवस आपका मनाया गया। इसी दिन केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री है जिनका नाम है डॉक्टर मनसुख मंडाविया, इन्होंने दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में मध्य प्रदेश को मलेरिया नियंत्रण में उल्लेखनीय कार्य के लिए सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन जो है आपका यहाँ पर इस सम्मान से जो है ये आपका सम्मानित किया, या यह जो सर्टिफिकेट है मध्य प्रदेश राज्य सरकार को आपका प्रदान किया गया। मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री जिनका नाम है डॉक्टर प्रभुराम चौधरी, उन्होंने बताया है कि, कि हमारे जो मध्य प्रदेश की वर्ष 2015 में स्थिति थी, 25 जिलों में प्रति हजार आबादी पर एक से अधिक मलेरिया के प्रकरण जो है आपके पाए जाते थे। यानी कि 2015 की जो बात करें, उस समय की बात करें तो मलेरिया की जो है हमारे मध्य प्रदेश में यह स्थिति थी कि 25 जिलों में प्रति हजार आबादी पर एक से अधिक मलेरिया के प्रकरण जो है आपके पाए जाते थे। यानी कि 1000 की आबादी है, वहां पर एक से अधिक जो है मलेरिया का जो कोई रोगी है वो आपको वहां पर देखने को मिल जाता था। लेकिन वर्ष 2001 में, सॉरी 2021 में जो है यह इसमें आपका सुधार हुआ है और यह zero point three, point zero three प्रति हजार जो है आपकी हो गई है। यानी कि यहाँ पर बहुत कम जो है आपके मलेरिया से ग्रसित जो रोगी है वो आपके मिलते हैं। मध्य प्रदेश में अब एक ऐसा मध्य प्रदेश में अब एक भी ऐसा जिला नहीं है जिसमें प्रति हजार आबादी पर एक से अधिक मलेरिया का प्रकरण हो। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी किए गए कार्य से प्रदेश को वर्ष 2015 में कैटेगरी तीन के राज्यों से निकालकर कैटेगरी एक के राज्यों में आपका यहाँ पर स्थान मिला है। यानी कि मलेरिया की जो 2015 की स्थिति थी उसमें बहुत बेहतर जो है आपका यहाँ पर सुधार हुआ है और 2021 में यहाँ तक जो है आपकी स्थिति आ गई है कि है एक हजार पर भी जो है एक रोगी आपका यहाँ पर नहीं मिल रहा है। इसीलिए इसी प्रकार के जो स्वास्थ्य संबंधित जो हमारे प्रयास राज्य सरकार के द्वारा किए गए थे, इसीलिए इसको सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन आपका यहाँ पर दिया गया। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में मलेरिया दिवस भी आपका गया है तो उसी से संबंधित है यह क्वेश्चन जो है आपका यहाँ पर बनता है और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि ते, तहसील, साइबर तहसील बनाने वाला देश का पहला राज्य आपका कौन सा बना है, तो वो आपका बना है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा इस प्रकार की घोषणा की गई है कि उनके द्वारा जो है साइबर तहसील जो है आपकी बनाई जाएगी। तो साइबर तहसील का गठन करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है, तो वो हमारा मध्य प्रदेश बना है।
अगला क्वेश्चन बनेगा कि देश में सर्वप्रथम बिजली बोर्ड की स्थापना करने वाला राज्य कौन सा बना है? तो वह भी हमारा मध्य प्रदेश है। यानी कि मध्य प्रदेश पूरे भारत में ऐसा प्रथम राज्य है जिसने कि सर्वप्रथम बिजली बोर्ड का गठन आपका किया था। अगला क्वेश्चन बनेगा कि एमबीबीएस का कोर्स हिंदी मीडियम में कराने वाला देश का पहला राज्य आपका कौन सा बनेगा? तो यह हमारा मध्य प्रदेश बनेगा। और हिंदी में एमबीबीएस का कोर्स आपका पहली बार कहां पर कराया जाएगा या पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर है, इसकी शुरुआत आपकी कहां पर होगी? तो Gandhi medical college, Gandhi medical college में इसकी आपकी जो है शुरुआत हुई है। और यह जो आपका गांधी मेडिकल कॉलेज है कहां पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश के भोपाल में यह आपका स्थित है। तो यह भी क्वेश्चन जो है हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। अगला बनेगा कि सर्वप्रथम ग्राम स्वराज व्यवस्था स्थापित करने वाला राज्य कौन सा है? तो वह भी हमारा मध्य प्रदेश है। वहीं देश में हीरा उत्पादन करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? तो वह भी आपका मध्य प्रदेश है। और मध्य प्रदेश में आपका जो है सर्वाधिक हीरा उत्पादन कहां पर होता है? तो यह जो है आपका पन्ना जिले में होता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि भारत का प्रथम घोषित पर्यटन नगर आपका कौन सा है? तो वह है आपका शिवपुरी। यह भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे लिए यहाँ पर बनता है, कई बार एग्जाम में जो है यहाँ से प्रश्न आ चुका है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा देख लेते हैं कि आयुष्मान भारत में शिकायतों के निवारण में देश में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य रहा है। आज का जो करंट अफेयर्स है कहीं ना कहीं आपका जो है पूरा के पूरा स्वास्थ्य से ही संबंधित है। और ये जो तीनों क्वेश्चन आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे तीनों के तीनों आपके जो है बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर होने वाले हैं। चार ऑप्शन है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान या गुजरात। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है हमारा मध्य प्रदेश। यानी कि आयुष्मान भारत जो योजना है उसमें जो शिकायतें दर्ज की जाती है उनके निवारण में पूरे देश भर में प्रथम स्थान किस राज्य का है? तो वह हमारे मध्य प्रदेश राज्य का है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। 25 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री जिनका नाम है प्रभुराम चौधरी, इन्होंने राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के 2021-22 के प्रतिवेदन में मध्य प्रदेश ने शिकायत निवारण में 86 अंक स्कोर प्राप्त कर आयुष्मान भारत योजना में शिकायतों के निवारण को लेकर देश में प्रथम स्थान आपका प्राप्त किया है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जो आयुष्मान भारत है उसके तहत शिकायतें भी जो है आपकी आती है तो उनके निवारण में पूरे देश भर में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो वह हमारा मध्य प्रदेश राज्य है। साथ ही यहाँ पर बात करें तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने वर्ष 2021-22 के प्रगति प्रतिवेदन में शिकायत निवारण प्रणाली के तहत प्रदेश में 67 चिकित्सालयों के विरुद्ध प्राप्त शिकायतों में अर्थदंड अधिरोपित कर एक करोड़ सत्तावन लाख रुपए की जो है आपकी वसूली भी यहाँ पर की गई है। इस योजना में 140 हितग्राहियों से प्राप्त शिकायतों के आधार पर 59 लाख दो हजार रुपए के बैंक खातों के माध्यम से वापस कर करा कर निःशुल्क उपचार के उद्देश्य को भी जो है आपका यहाँ पर पूर्ण किया गया है। तो यह हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं बनता है, इतना इंपॉर्टेंट बनता है आयुष्मान भारत में शिकायतों के निवारण में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है, सीधा सीधा आंसर बताना है, मध्य प्रदेश जो है हमारा यहाँ पर है।
चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर देख लेते हैं कि हाल ही में 2020-21 का जो इंडिया एनीमिया मुक्त भारत सूचना सूचकांक जो है आपका, जो यह जो है आपका आया था और इसमें जो है मध्य प्रदेश कौन से स्थान पर रहा है, तो मध्य प्रदेश आपका पहले स्थान पर रहा है। नीति आयोग की ओर से जारी किए गए एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स सूची में मध्य प्रदेश कौन से स्थान पर रहा है, तो इसमें जो है मध्य प्रदेश आपका सातवें स्थान पर रहा है। हाल ही में देखिए मध्य प्रदेश के तीन स्थानों के नाम बदलने की जो है आपकी राज्य सर, जो केंद्र सरकार है उसके द्वारा यहाँ पर मंजूरी दी गई है, तो यह भी आपका करंट से संबंधित है, तो यह भी इंपॉर्टेंट बनता है। तो मध्य प्रदेश के तीन स्थानों के नाम बदलने की जो है यहाँ पर अनुमति मंजूरी जो है केंद्र सरकार के द्वारा आपकी दी गई है। इसके अंतर्गत जो होशंगाबाद नगर है, होशंगाबाद शहर है, उसका नाम बदलकर आपका नर्मदापुरम जो है कर दिया गया। साथ ही शिवपुरी को जो है कुंडेश्वर धाम और जो बाबई है उसको माखन नगर के रूप में नामित करने की मंजूरी केंद्र सरकार के द्वारा आपकी दे दी गई है, यानी कि इनका नाम जो है आपका परिवर्तन हो चुका है। तो याद रखना है, होशंगाबाद का नाम आपका नर्मदापुरम हो चुका है, शिवपुरी का नाम आपका कुंडेश्वर धाम हो चुका है और बाबई का नाम आपका माखन नगर हो चुका है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि 24 मार्च से 13 अप्रैल 2022 तक टीबी मुक्त जो अभियान चलाया गया था, जो कि हमारे मध्य प्रदेश में चला था, मध्य प्रदेश के साथ साथ पूरे देश भर में चलाया गया था, तो इस अभियान को चलाने में पूरे देश भर में प्रथम स्थान किस राज्य ने पाया है, तो वह हमारे मध्य प्रदेश ने जो है इस अभियान में भी प्रथम स्थान पर जो है आया है। तो यह भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश प्रेस क्लब द्वारा आयोजित मध्य प्रदेश रत्न अलंकरण समारोह में कितने विभूतियों को आपका सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर आपका चार ऑप्शन है, उन्नीस, उनतीस, उनचालीस या नौ। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन है मध्य प्रदेश की उन्नीस विभूतियों को मध्य प्रदेश रत्न अलंकार अलंकरण समारोह में जो है आपका इनको सम्मानित किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो देखिए उन्नीस लोगों के नाम हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं बनते हैं, यह यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है कि मध्य प्रदेश रत्न अलंकरण समारोह कहाँ आयोजित हुआ था, कितने लोगों को इसमें जो है यह आपका अवार्ड दिया गया और इसका आयोजन किसके द्वारा आपका किया जाता है। तो यह जो है हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है। तो 25 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने Kushabhau Thakre international convention centre जो कि आपका भोपाल में स्थित है, यहाँ पर मध्य प्रदेश प्रेस क्लब द्वारा आयोजित मध्य प्रदेश रत्न अलंकरण समारोह में विभिन्न विभूतियों को जो है आपका सम्मानित किया है। उनकी संख्या कितनी है, तो उनकी संख्या आपकी 19 है। बात करें मध्य प्रदेश प्रेस क्लब की, क्योंकि इसी के द्वारा ये जो है अलंकरण समारोह आपका आयोजित किया गया था, तो इसकी स्थापना आपकी कब होती है, तो 18 अप्रैल 1992 को जो है इस प्रेस क्लब की आपकी स्थापना की गई थी। इसके संस्थापक अध्यक्ष स्वर्गीय एल एन वर्मा थे और वर्तमान में इसके अध्यक्ष की बात करें तो डॉक्टर नवीन आनंद जोशी डॉक्टर नवीन आनंद जोशी वर्तमान में इसके अध्यक्ष है और महासचिव की बात करें तो भाई नितिन वर्मा और उपाध्यक्ष महेंद्र शर्मा है। तो महासचिव नितिन वर्मा है और उपाध्यक्ष आपके महेंद्र शर्मा है। चलिए कल के मध्य प्रदेश के Current Affairs का यहाँ पर एक बार क्विक रिविजन हम कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था कि मूल्यांकन वर्ष 2020-21 में सेवाओं और सार्वजनिक वस्तुओं के वितरण में सुधार के लिए मध्य प्रदेश के किस जिले की ग्राम पंचायत धनवाड़ा को सम्मानित किया गया है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने थे, धार जिले की, सागर जिले की, उज्जैन जिले की या फिर हरदा जिले की। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश के हरदा जिले की जो ग्राम पंचायत है धनवाड़ा, उसको जो है आपका 2020-21 का जो पंचायत से संबंधित जो पुरस्कार दिया जाता है उससे जो है आपका इसको यहाँ पर सम्मानित किया है। हरदा जिले की देखिए हमने यहाँ पर बात की थी आपका किस संभाग के अंतर्गत आता है, तो ये जो है आपका नर्मदापुरम संभाग के अंतर्गत आता है। अगर आपसे पूछा जाए कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे छोटा जिला आपका कौन सा है जनसंख्या की दृष्टि से, तो वह जो है आपका हरदा जिला ही था। तो यह थी हमारे इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखा था कि पंचायती राज दिवस के अवसर पर यानी कि आपका 24 अप्रैल को मध्य प्रदेश की किस जिला पंचायत को, किस जिले की ग्राम पंचायत हड़ली को भारत सरकार द्वारा दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण सम्मान 2022 से आपका पुरस्कृत किया गया है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने थे, धार, सागर, उज्जैन या रतलाम। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है option B Madhya Pradesh. Option B Madhya Pradesh की जो आपके सागर जिले की ग्राम पंचायत हड़ली है उसको जो है आपका दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्ति सम्मान 2022 से आपका जो है पुरस्कृत किया गया है। तो ऑप्शन बी सागर जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। सागर जिले की देखिए हमने कल यहाँ पर बात की थी, तो इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आप यहाँ पर याद रख लीजिए। अगर आपसे पूछा जाए कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो अभ्यारण्य वन्य जीव अभ्यारण्य आपका कहाँ पर प्रस्तावित है, तो वह जो है आपका सागर जिले में प्रस्तावित है। अगर आपसे पूछा जाए कि राहतगढ़ जलप्रपात, राहतगढ़ जलप्रपात और भालकुंड जलप्रपात आपका कहां पर स्थित है, तो यह जो है आपके दोनों के दोनों आपके सागर जिले में स्थित है। तो भीमराव अंबेडकर वन्यजीव अभ्यारण्य आपका सागर जिले में स्थित है। राहतगढ़, भालकुंड, ये इन दोनों का जो है एक ही नाम है, यानी कि एक ही जलप्रपात को इन दोनों के नाम से जाना जाता है। कहां पर स्थित है, तो यह भी जो है आपका सागर जिले में स्थित है। साथ ही सागर जिले में आपको एरण अभिलेख भी देखने को मिलेगा, जहां से कि आपके सती प्रथा के प्रथम साक्ष्य जो है आपके प्राप्त हुए। एरण अभिलेख किस शासक से संबंधित था, तो यह जो है आपका भानुगुप्त से संबंधित था। साथ ही जो मध्य प्रदेश का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है जिसका नाम है डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, कहां पर स्थित है? आपका यहीं पर सागर जिले में जो है स्थित है, जिसकी स्थापना 1946 में आपकी की गई थी। 2009 में इसको केंद्रीय विश्वविद्यालय का जो है आपका दर्जा दिया जाता है। वर्तमान में इसकी कुलपति कौन है? नीलिमा गुप्ता वर्तमान में कुलपति है।
और यहीं पर देश की पहली कामधेनु शोधपीठ की स्थापना जो है आपकी की जाएगी। तो यह थी इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं कि ई निविदाओं का प्रतिष्ठित है उन्नीसवां C S I S I G e governance award किस राज्य को जो है आपका दिया गया? तो राइट आंसर आपका बनता है मध्य प्रदेश राज्य को जो है यह अवार्ड आपका यहाँ पर दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखा था कि तीन दिवसीय नेशनल आयुर्वेद यूथ कॉन्क्लेव का आयोजन मध्य प्रदेश के किस शहर में किया गया है? चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने थे, भोपाल, इंदौर, उज्जैन या रतलाम। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन है मध्य प्रदेश के भोपाल शहर में इसका जो है आपका आयोजन किया गया था। चलिए 2022 का जो मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स है उसका कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट है या एक क्वेश्चन जो है यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं, वह है आपका बदनावर पक्षी गृह। तो हाल ही में जो है जनवरी 2022 में यह आपका चर्चा में रहा था बदनावर पक्षी गृह। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो यह 600 फीट ऊंचा एक टावर है जिसका निर्माण धार जिले के बदनावर में गौशाला प्रांगण में जो है इसका आपका इसका जो है निर्माण आपका किया गया है। इसकी जो है आपकी स्थापना यहाँ पर की गई है। इसका निर्माण गौमाता सेवा संस्थान द्वारा पक्षियों के संरक्षण के उद्देश्य से किया गया था और इसका लोकार्पण जो केंद्रीय उद्योग सॉरी आपके जो राज्य में जो उद्योग मंत्री है जिनका नाम है राजवर्धन सिंह दत्तीगांव, उनके द्वारा जो है आपका यहाँ पर इसका लोकार्पण किया गया था। साथ ही धार जिले की बात करें तो यहाँ पर अन्य जिसमें कि आपका धार का किला, सरस्वती मंदिर, पीथमपुर आदि कई प्रसिद्ध जो स्थल है आपके यहीं पर स्थित है। तो यह जो है आपका बदनावर पक्षी गृह, इसके हाल ही में कहां पर स्थापना की गई है? तो यह जो है आपके मध्य प्रदेश के धार जिले में इसकी जो है स्थापना की गई है। और इसका लोकार्पण किस, किसने किया? तो मध्य प्रदेश के जो उद्योग मंत्री है आपके राजवर्धन सिंह दत्तीगांव, उनके द्वारा जो है इसका आपका लोकार्पण किया गया था। चलिए आज का जिला जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं वह है हमारा मंडला जिला। तो मंडला जिले से जुड़ी जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारी आपकी बन सकती है वह देखेंगे। या आप मैप में यहाँ देख रहे हैं, यह जो है आपका यहाँ पर मंडला जिला है। तो चलिए सबसे पहले इसको यहाँ पर मैप में हम देख लेते हैं। तो देखिए ये देख सकते हैं आप, यह जो है आपका मंडला जिला है। बात करें कि किन किन राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है तो बालाघाट, सिवनी, जबलपुर, डिंडोरी के साथ जो है अपनी सीमा साझा करता है। साथ ही इस साइड जो है यह आपका छत्तीसगढ़ राज्य के साथ भी अपनी सीमा साझा करता है। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। बात करें मंडला जिले की कि यह जो है आपका किस संभाग के अंतर्गत आता है, तो जबलपुर संभाग के अंतर्गत है मंडला जिला आपका आता है। जबलपुर संभाग के अंतर्गत आपके कुल आठ जिले आते हैं, उनमें से आपका एक मंडला जिला भी है। मंडले मंडला जिले को पूर्व में गोंडवाना और गढ़ मंडला के नाम से इसको आपका जाना जाता था। मंडला जिले को नदियों का द्वीप और जैविक खेती वाला जिला भी आपका कहा जाता है। तो यह जैविक खेती वाला जो क्वेश्चन है यह आपका यहाँ पर बन सकता है, क्योंकि हाल ही में पूरे भारत के साथ साथ मध्य प्रदेश में भी जो ऑर्गेनिक फार्मिंग है, जो जैविक खेती है, उसको जो है आपका बढ़ावा यहाँ पर दिया जा रहा है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि जैविक खेती वाला जिला किस जिले को कहा जाता है, तो राइट आंसर आपका बनेगा मंडला जिले को आपका कहा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि मंडला जिले को कब बनाए, सॉरी मंडला जिले से अलग होकर एक जिला बनता है जिसका नाम है डिंडोरी जिला। और इसका गठन कब होता है? 25 मई 1998 को जो है इसका आपका यहाँ पर गठन किया जाता है। देखिए 25 मई 1998 में जो है आपके कुल हमारे एमपी में कितने जिले बने थे? 10 जिले बने थे। उसमें से छह जिले तो आपके कहाँ पर चले गए? छत्तीसगढ़ में। चार जिले जो है हमारे यहाँ एमपी में बचे थे। उसमें से आपका एक जो है यहाँ पर डिंडोरी जिला भी था। इसके अलावा जिलों की बात करें तो बड़वानी जिला जो है आपका बना था 1998 में, श्योपुर जिला जो है आपका बना था, साथ ही जो कटनी जिला है वह भी आपका मई 1998 में बनता है। तो यह भी जो है हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है, क्योंकि आ सकता है कि मई 1998 में बी आर दुबे समिति की समिति की सिफारिश पर आपके 10 जिले बने थे, उसमें से जो है आपके यहाँ पर चार जिले हमारे वर्तमान मध्य प्रदेश में शामिल है, तो उनके नाम आपके बताइए या चार ऑप्शन में आपको दे देगा। अगला क्वेश्चन बनेगा सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला जिला आपका कौन सा है? तो वो आपका मंडला जिला है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि सर्वाधिक वनों वाला जिला कौन सा है तो राइट आंसर आपका बनेगा बालाघाट जिला। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि मड़ई का मेला और सहस्त्रधारा का मेला। देखिए ये यहाँ पर जलप्रपात नहीं पूछ के आपके से पूछ रहा है सहस्त्रधारा का मेला कहाँ पर लगता है, तो इसका जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनेगा मंडला में, और मड़ई का मेला यह भी आपका मंडला जिले में लगता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि मोती महल जो कि आपकी तीन मंजिला इमारत है, महल है, कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका मंडला जिले में स्थित है, जिसे 1984 में अब राज्य मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा संरक्षित स्मारक भी आपका घोषित किया गया। मंडला जिले में स्थित पुरातात्विक संग्रहालय जीवाश्म संग्रहित करने वाला पहला संग्रहालय आपका यहीं पर स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि मध्य प्रदेश का पहला परमाणु बिजली संयंत्र कहां पर स्थापित किया गया? तो चुटका गांव में स्थापित किया गया। चुटका गांव किस जिले के अंतर्गत आता है? मंडला जिले के अंतर्गत आता है। और इसकी कुल उत्पादन क्षमता आपकी कितनी है? तो 1400 मेगावाट जो है इसकी कुल उत्पादन क्षमता है। साथ ही यहां से कई बार क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि जो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान जो कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा और मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान है, आपका कहां पर स्थित है? तो यह जो है मध्य प्रदेश के मंडला जिले में स्थित है। इसकी इसका जो कुल क्षेत्रफल है आपका 940 वर्ग किलोमीटर है। इसकी बात करें तो इस राष्ट्रीय उद्यान को 1933 में अभयवन का दर्जा दिया गया, उन्नीस सौ बावन में इसको वन्य जीव अभ्यारण्य बनाया गया और 1955 में इसको राष्ट्रीय अभ्यारण्य बनाया गया तथा 1974 में इसको प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आपका शामिल किया गया। और इससे जुड़ी हुई एक जानकारी आप याद रखिएगा कि इसी से संबंधित एक जो है शुभंकर इसने आपका जारी किया था, जिसका नाम था भूर सिंह द बारासिंगा। भूर सिंह द बारासिंगा। और कब जारी किया? तो इसको वर्ष 2007।
में आपका जारी किया गया था। तो यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि शुभंकर जारी करने वाला मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो वह आपका कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है। भूर सिंह द बारासिंगा को जो है अपना शुभंकर इसने कब बनाया? वर्ष 2017 में बनाया। और भूर सिंह द बारासिंगा जो आपका शुभंकर है, इसको किसने तैयार किया? तो रोहन चक्रवर्ती के द्वारा इसको जो है आपका तैयार किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर जो है हम देख लेते हैं कि मंडला ज़िले में कौन सा अभ्यारण्य आपका स्थित है? तो फेन अभ्यारण्य जो है आपका यहीं पर स्थित है। और स्थापना आपकी कभी की जाती है? तो 1983 में इसकी स्थापना आपकी की जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि मंडला ज़िले के किस ग्राम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान की आपकी शुरुआत की गई थी? तो मंडला ज़िले के रामनगर से। और कब की थी? तो 24 अप्रैल 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के जो है आपके जो है इनके द्वारा यहाँ पर इसका शुभारंभ किया गया था, इसका आरंभ किया गया था या इसकी शुरुआत इनके द्वारा यहाँ पर आपकी की गई थी। अगर आपसे पूछा जाए चौबीस अप्रैल को हाल ही में आपको बताया पंचायती पंचायती राज दिवस आपका कब मनाते हैं? तो पंचायती राज दिवस जो है आपका प्रति वर्ष चौबीस अप्रैल को जो है आपका मनाया जाता है। तो इसको भी आप जो है यहाँ पर कनेक्ट करके पढ़ सकते हैं। चलिए, कल जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसको यहाँ पर आपको बता देते हैं कि बालाघाट ज़िले में कौन सा जलप्रपात आपका स्थित है। चार ऑप्शन थे, गांगुलपारा जलप्रपात, शंकरखोह जलप्रपात, पांडव जलप्रपात या चचाई जलप्रपात। तो राइट आंसर आपका बनता है गांगुलपारा जो जलप्रपात है वह आपका बालाघाट ज़िले में स्थित है। तो ऑप्शन है बालाघाट जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देखिए बालाघाट ज़िले से जुड़ी कुछ हमने महत्वपूर्ण जानकारियाँ यहाँ पर पढ़ी थी। अगर आपसे पूछा जाए कि तांबा नगरी से जानने जा तांबा नगरी के नाम से प्रसिद्ध मलाजखंड आपका कहां पर स्थित है? तो यह आपका बालाघाट में स्थित है। अगर आपसे पूछेगा कि सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला मध्य प्रदेश का कौन सा है, तो वह आपका बालाघाट है। और यहाँ पर लिंगानुपात कितना है? तो 1021 जो है यहाँ पर आपका लिंगानुपात है। साथ ही आपसे पूछेगा कि बालाघाट जिला किन दो राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, तो छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र के साथ यह जो है अपनी यहाँ पर सीमा साझा करता है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले के चिन्नौर चावल को चिन्नौर चावल को जीआई टैग आपका दिया गया, तो राइट आंसर आपका बनेगा मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले के चिन्नौर चावल को जो है आपका हाल ही में यहाँ पर क्या दिया गया, तो आपका जीआई टैग इसको मिला है। चलिए अगला क्वेश्चन जिसका जवाब आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। यह जो क्वेश्चन है आज के जिले से ही संबंधित है। क्वेश्चन है कि मंडला जिले में कौन सा अभ्यारण्य स्थित है। चार ऑप्शन है, फेन मिनिकोर अभ्यारण्य, घाटीगांव अभ्यारण्य, पनपठा अभ्यारण्य या खेवनी अभ्यारण्य। तो जो भी इसका राइट आंसर हो, जो भी आपका सही जवाब हो, आप सभी को जो है हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। तो साथियों यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स का सेशन है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आप तक इसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.